Mucormycosis, इसे हम Zygomycosis के नाम से जानते हैं, हिंदी में इसे हम काला फंगल के नाम से भी कहते हैं। तो ये एक पुरानी बीमारी है, अभी नहीं आई है, पर Corona के समय में अगर जो लोग Corona से संक्रमित हैं या फिर हुए हैं या हुए थे और वे ठीक हो गए हैं, तो कुछ लोगों में Mucormycosis की समस्या हो रही है। तो इसमें होता क्या है, इस बीमारी में की वजह से आंखों के पास के एरिए में यानी फंगल बनता है, तो वो समझ में नहीं आता वो किस तरीके का फंगल है, और धीरे धीरे नाक तक भी पहुंच सकता है। और इसमें क्या होता है, गंभीर होने पर यानी इलाज न करने पर या फिर इस बीमारी का पता न चलने के चलते यानी इंफेक्शन इतना फैल जाता है कि आंखों के पास का एरिया जो है वो लकवाग्रस्त इस बीमारी की वजह से होने के चांसेस रहते हैं या फिर हो जाता है। तो इस बीमारी के लक्षण की बात करें तो इस बीमारी यानी Mucormycosis की में अगर हम सिम्टम्स की बात करें तो एक तरफा चेहरे में सूजन आ सकती है, यानी इधर के चेहरे में या फिर इधर के चेहरे में, या फिर नाक या मुंह के ऊपरी हिस्से में काले रंग के जो घाव हैं, काले रंग के घाव बनने लगते हैं या हो सकते हैं, या फिर बुखार आना, सिर में दर्द होना, ये चेहरे के ऊपरी हिस्से यानी इधर, तो यह सिर दर्द, बुखार और क्या कहते हैं आंखों के आसपास काले घाव का बनना और चेहरे पर सूजन का होना। दूसरा, चेस्ट पर अगर ये इंफेक्शन पहुंचे छाती तक तो सांस लेने में दिक्कत, कफ की समस्या और चेस्ट पेन पेशेंट को हो सकता है Mucormycosis disease में। यह इंफेक्शन गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल यानी आंतों तक प्रभावित करने लगे तो इसमें पेट दर्द की समस्या, वॉमिटिंग होना और आंतों में से इंटरनल ब्लीडिंग का होना यानी आंतों में से रक्त स्राव का होना, तो ये समस्या होती है। इसमें 15% जो विशेषज्ञ हैं वो बताते हैं इस बीमारी में 50% चांस डेथ के होते हैं मरीज के। तो अगर फिर भी इलाज ना किया जाए तो ये समस्या दिमाग तक पहुंच सकती है और मामला गंभीर हो सकता है। गंभीर होने पर मेनिनजाइटिस और साइनस क्लोटिंग की समस्या का खतरा भी बढ़ जाता है। तो इसके ट्रीटमेंट की बात करें तो यह ट्रीटमेंट आप जहां तक संभव हो किसी भी ग्रामीण एरिया के जो डॉक्टर हैं उन पर ना कराएं। जैसे कि स्किन रोग विशेषज्ञ हैं तो उनके पास आप जाएं, क्योंकि ये स्किन से जुड़ा समस्या है, और उसके बाद ट्रीटमेंट करें। वैसे इस तरीके का जो इलाज है, यानी इसमें ऐसा लगेगा आपको, अगर आंखों के पास काले घेरे बनेंगे तो एक शक तो आपको ये होगा कि ये हर्पीज जैसी कुछ समस्या है या फिर किसी कीड़े ने काटा है, इस तरह की प्रॉब्लम होगी। पर इस तरीके के जो ट्रीटमेंट है हॉस्पिटल में होगा, उसको हैवी एंटीबायोटिक दवाइयां, हैवी एंटीबायोटिक जो इंजेक्शन है आईवी इन्फ्यूजन के जरिए दिए जाएंगे। सांस न लेने की दिक्कत उनको हो सकती है, तो इंटरनल ब्लीडिंग हुई तो इस तरीके के इंजेक्शन लगाए जाएंगे। और मरने का जो रेशो है, डेथ रेशो इसमें 15% है, यानी किसी को हो गया तो 15% उसको बचाने के चांसेस कम हो जाएंगे। तो बस आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।